राधे कृष्णा फ्रेंड्स, मेरे इस चैनल YashChetna में आप सभी का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन है। फ्रेंड्स, मेरी नई सीरीज़ हम देखते तो सब हैं पर जानते नहीं के Season 1 के Episode 4 में आप सभी का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन है। फ्रेंड्स, मेरे इस चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिएगा। फ्रेंड्स, मैं एक सीरीज़ लेकर आई हूँ कि हम देखते तो सब हैं पर जानते नहीं। 3 एपिसोड्स में दे चुकी हूँ, आज मैं चौथा एपिसोड आपके सामने लेकर आई हूँ। ऐसा माना जाता है फ्रेंड्स, ऐसा कहा जाता है कि हमें जब हम श्री कृष्ण की भक्ति करते हैं तो किसी और की भक्ति की कोई आवश्यकता नहीं है। और ये बात स्वयं श्री कृष्ण ने गीता में अर्जुन से कहा था। श्री कृष्ण ने अर्जुन से कहा, अर्जुन, बहुत सारे लोग बहुत सारे अलग-अलग देवी देवताओं की पूजा करते हैं, अर्चना करते हैं। हर देवी हर देवता की अलग-अलग ऊर्जा होती है, पावर्स, ऊर्जा उनकी अलग-अलग पावर्स होती हैं और अलग-अलग विधि विधान से उनकी पूजा की जाती है। जैसे कि किसी को यदि बुद्धि की आवश्यकता है तो वो सरस्वती जी का पूजन करता है, किसी को धन की आवश्यकता है तो वो लक्ष्मी जी का पूजन करता है, और ऐसे ही किसी को यदि बल की आवश्यकता है तो वो Hanuman जी का पूजन करता है। फ्रेंड्स, सोचने वाली बात यह है, श्री कृष्ण जी ने अर्जुन से कहा कि देखो, जो कोई किसी भी प्रकार की पूजा करता है वो अंत में मेरे पास ही पहुंचती। एक तरह से देखा जाए तो परोक्ष रूप से वो मेरी पूजा करता है। That means indirectly a person who is praying Saraswati ji is the that person is indirectly praying me. वो मेरा पूजन कर रहा है इनडायरेक्टली। लक्ष्मी जी का पूजन कर रहे हैं तो इनडायरेक्टली मेरा पूजन कर रहा है, क्योंकि ये सारी पूजा मेरे तक पहुंचती है, उसके बाद ही सफल होती है। तो इसलिए कृष्ण भगवान ने अर्जुन से कहा, मैं ये नहीं कहता कि आप पूजा पाठ या ना करो, पर जो ये पूजा आप स-, करते हैं दूसरे देवी देवता की और फिर मेरे पास आती है, वो पूरे विधि विधान से नहीं हो पाती है। Means that is not systematic. Systematic Pooja यही है कि आप डायरेक्ट मेरी पूजा कीजिए।
आप मेरी पूजन, मेरा पूजन कीजिए और सब कुछ पाइए। तो फ्रेंड्स, मैं आपको किसी भी चीज़ के लिए मना नहीं करती हूँ। मैं हमेशा यही बात कहती हूँ, सबका अपनी अपनी सोच, अपनी अपनी श्रद्धा, अपना अपना विचार। आपकी श्रद्धा है, मेरी बात सुनिए और मानिए, श्रद्धा नहीं है, जैसा आप चाहते हैं वैसा कीजिए। पर ये श्री कृष्ण ने जो गीता में अर्जुन से कही, बस वही बात मैं आप तक पहुंचाना चाह रही थी। नारायण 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 को भजिए और आगे बढ़िए। So see you soon friends with the next episode.